ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आज ही के दिन मोदी हुकूमत ने एक साल मुकम्मल किए, लेकिन क्या यह मुकम्मल कामयाबी रही या मुकम्मल नाकामी रही, इस पर भी चर्चा होनी ज़रूरी है। सत्ता से सवाल एक बार फिर, हर एक मजदूर की मौत सरकार की नाकामी बयान करती है। आजकल मजदूर लफ्ज़ सुनते ही दिमाग में पैदल चलते, कंधे में सामान टांगे, कड़ी धूप में अपने घरों की तरफ सरपट बढ़ते मजदूर दिखाई पड़ते हैं। पैरों में चप्पल नहीं है, खानों को खा-, खाने को खाना नहीं है, घर पहुंचने के लिए कोई सरकारी सहूलत भी नहीं है, जिससे उन्हें अपने घर तक का रास्ता खुद ही पैदल चलकर तय करना पड़ रहा है। आज ही के दिन मोदी सरकार के दूसरी मर्तबा अक्सरियत से कामयाबी हासिल कर हुकूमत बना ली थी। बड़ी उम्मीदों से अवाम ने वोट तो दिया था, इसे ना सिर्फ अक्सरियत से जीत बल्कि तारीखी जीत जिसमें मोदी हुकूमत ने सीधा तीन सौ का आंकड़ा पार किया था। मेरा सवाल देश के उन तमाम शहरियों से है सिवाय अंधभक्तों को छोड़कर, क्योंकि अंधभक्त जमहूरी दायरे में नहीं आते, इनके लिए लोकतंत्र से बढ़कर शख्स होता है। क्या वाकई इस देश ने मोदी हुकूमत इख्तदार पजीर होने से विश्वगुरु की तरफ अपना कदम बढ़ाया? आज सत्ता से सवाल करते हैं तो कोई नया हंगामा बर्पा किया जाता है और असल मुद्दों को बगल देने के लिए लिहाजा शहाब जाफरी का शेर है, तू इधर उधर की बात ना कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा, मुझे रहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। कोई फैसला लेने से पहले देश के अवाम के बारे में सोचना देश के वजीर आजम का फर्ज बनता है। पर ऐसा लगता है कि गरीब बेबस मजदूरों की जिंदगियों से खेलना गोया हुकूमत का पसंदीदा मशगला बनता जा रहा है। यह हुकूमत किस अखलाकियात से कामयाबी का जश्न मनाती है? हर मजदूर के मौत के लिए कहने से बेहतर होगा कि हर मजदूर के कत्ल के लिए हुकूमत जिम्मेदार है। हमेशा तुम्हारे गलत फैसले गरीबों की मौत की वजह बनते हैं। मुल्क गिर सतह पर लॉकडाउन का फैसला लिया गया था, तब से मजदूरों के दर्द का एहसास भी होना शुरू हुआ, तब से ही मजदूर होने का दर्द सबके सामने आ गया। मोदी सरकार ने जब लॉकडाउन करने का सोचा था, उसी वक्त उन्हें मजदूर के बारे में सोचना चाहिए था। जो भारत में महाजीर मजदूर यानी एक गांव से दूसरे गांव जाकर यदि लॉकडाउन के कारण तमाम काम बंद हो जाएंगे, रोजी रोटी छीन ली जाएगी, इस बात का इल्म सरकार को होना चाहिए था। अपने घरों तक तो कैसे पहुंचेंगे? लॉकडाउन के पहले हफ्ते में ही सरकार इंतजाम न होने की वजह से अट्ठाईस मार्च को बड़ी तादाद में मजदूर आनंद विहार बस स्टैंड पर इकट्ठा हो गए थे। अब चौथे लॉकडाउन के दौरान कई ऐसी तस्वीरें उमूमन हम सभी की नजरों से होकर गुजरी है, जो न के दिल को जज्बाती करने के लिए बल्कि सरकार की नाकामियों पर गुस्सा करने पर मजबूर कर देती है। लॉकडाउन के ऐलान के तीसरे ही दिन 28 मार्च को कोई भी सहूलत मुहैया न होने की वजह से पैदल दिल्ली से अपने घर जाते हुए रणवीर सिंह नामी मजदूर ने आगरा हाईवे पर ही दम तोड़ दिया। महाराष्ट्र से पैदल घर की तरफ बढ़ते करीब 16 मजदूर थकान होने की वजह से पटरी पर ही आराम करने लगे और उनकी आंख लग गई और ऐसा सोए कि कभी सुबह हुई नहीं। उत्तर प्रदेश औरिया में ट्रक की टक्कर से 22 मजदूरों को अपनी जान गंवानी पड़ी। आज भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई मजदूर सरकार की नाकामियों की वजह से अपनी जान गंवा रहे होंगे। दुनिया भर में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक 25 मार्च से 14 मई तक तीन सौ अठहत्तर मजदूर पैदल चलने की वजह से मौत के घाट उतर गए। उनतीस भूख से मर गए, पैसे की कमी वजह से अट्ठावन मर गए, पुलिस की मार से बारह मर गए, दिगर वजह से बयालीस, सड़क रेल हादसे की वजह से करीब नब्बे मजदूर जान गंवा चुके हैं। वाज़ेह रहे कि यह मीडिया के सामने आए आंकड़े हैं। ऐसे बहुत सी वारदातें हुई हैं जिसमें दर्जनों मजदूर मौत के आगोश में समा चुके हैं। आज भी कई गुर्बत के मारे जिंदगी और मौत के बीच अपने घर पहुंचने की जद्दोजहद कर रहे होंगे। इसमें कोई दो राय नहीं कि इन तमाम मजदूरों की मौत के लिए सीधे तौर पर मरकज में बैठी मोदी सरकार और रियासत की सरकारें जिम्मेदार है, जिस पर इन हुकूमतों को शर्मिंदा होना है, ना कि जश्न मनाया जाए। और अवाम की भी जिम्मेदारी है कि सत्ता से सवाल पूछे और तुम्हारी खामोशी तुम्हारे गुलामाना जहन को वाज़ेह करती है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।